तो आइए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel GNV study center में दोस्तों, और मैं हूं पप्पू पहाड़ी यादव। आज की इस वीडियो में आप लोग के लिए नंबर सिस्टम पार्ट सेवन का टॉपिक लेकर आए हैं। इससे पहले part one, part two, part three करके पार्ट सिक्स तक वीडियो आप लोग के लिए दिए हैं नंबर सिस्टम का। ये जो पार्ट सेवन का वीडियो है, इसको देखने से पहले अगर आप हमारा जो part one, part two, part three के वीडियो हैं पार्ट सिक्स तक, उसको देख लीजिएगा तो थोड़ा सा बनाने में आप लोग को आसान यहाँ पर मदद मिलेगा और बेहतर रहेगा, क्योंकि इस टाइप में थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल ऊपर रखे हैं और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आता है, एकदम इतना ना भी क्वेश्चन लेकर आए हैं। यहाँ पर क्वेश्चन जो दिया है इस टाइप का क्वेश्चन एक और हम यहाँ पर रखेंगे, अपने से बनाइएगा। उसके बाद अलग अलग टाइप का क्वेश्चन इसमें हम लाए हैं, जिसे दे देगा आप, आपके सामने दे देगा कि साठ में कितनी संख्याओं से भाग दिए जा सकता है, साठ में कितनी संख्याओं से भाग दिए जा सकता है, साठ में कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। तो आपको ज्ञात करना, ये इसका ट्रिक मैं बताऊंगा। इतना ना धांसू धांसू ट्रिक लेकर आए हैं। या दे देगा कि बीस के पावर पच्चीस में अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या। तो इस टाइप के जो भी क्वेश्चन देगा एकदम एक से दो सेकंड में उड़ाइएगा। ऐसा ना ट्रिक हम लाए हैं। आपको क्या करना है, वीडियो में सिर्फ लास्ट तक बने रहने की ज़रूरत है। अलग अलग टाइप का क्वेश्चन हम इसमें लाए हैं आप लोग के लिए, और सारा बहुत टाइप हैं, उसको रखेंगे आपके सामने। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तो सारा कन्फ्यूजन एकदम क्लियर हो जाएगा। हम ऐसा ना धांसू ट्रिक लाए हैं कि आप लोग देखिएगा और बताइएगा। सबसे बड़ी बात यह है, देखिए कोई भी अगर चैप्टर हम बनाते हैं शुरू से लास्ट तक अंत तक अगर आप लोग वीडियो को देखिएगा तभी तो आसानी से समझ में आ जाएगा, क्योंकि हम बहुत मेहनत करके आप लोग के लिए कोई भी वीडियो बनाते हैं और बार बार आप लोग के लिए बोलते हैं कि बिना पसीना बहाए हुए कुछ नहीं हो सकता है। एक माइनस मार्क का एग्जाम अभी चल रहा है, एक गलती आपका पूरा लाइफ खा जाएगा, आपका मेरिट खा जाएगा। तो आपको करना है क्या, सिर्फ ध्यान देना है। और हम बार बार बोलते हैं कि कर डालो कुछ ऐसा खास कि दुनिया गाए तुम्हारा इतिहास। तो आइए चालू करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है इस वीडियो को, उसको देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको आसानी से यहाँ पर रखेंगे उसका आंसर, तो आप लोग उसके बाद उड़ाइएगा। देखिए यहाँ पर बोल रहा है क्वेश्चन, हर बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है। ये रेलवे 2008 का क्वेश्चन है, थोड़ा सा आप लोग को देखने की जरूरत है सही से। दिया है दो संख्याओं का योग बयालीस है तथा उनका गुणनफल कितना दिया है, पाँच चार सौ पच्चीस दिया है। फिर बोल रहा है तो उन दोनों संख्याओं का अंतर क्या होगा, आपको अंतर ज्ञात करना है। ये पहला टाइप है, इसको देख लीजिए, उसके बाद अगला टाइप यहाँ पर रखा जाएगा। बोल रहा है दो संख्याओं का योग दिया है कितना, बयालीस। तो आपको क्या करना है, दो संख्याओं का योग दिया है बयालीस, तो एक्स और वाई संख्या मालूम नहीं है, बयालीस कर दिए।
अब देखिए, अब इसके बाद बोल रहा है इनका गुणनफल दिया है 525, तो 425 दिया है, सॉरी, तो उन संख्याओं का अंतर क्या होगा, अंतर आपको ज्ञात करना है। अंतर ऑप्शन में दिया है, इसमें से एक होगा, तो इसको क्या करेंगे, दो संख्या एक्स और वाई बयालीस है, इसका जोग। अब आइए, अंतर जब दिया है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले अगर अंतर रखिएगा एक्स माइनस वाई अंतर होगा, दोनों संख्याओं का जोग हो गया। अब अंतर तो घटाएंगे, अंतर अगर मान लीजिए आप ऑप्शन पहला उठाते हैं आठ, आठ को, तो आठ यहाँ पर रखिए, अंतर आठ। अब क्या करेंगे, ये फर्स्ट है या सेकंड है, बस यहाँ से आपका हल हो गया, अब भी हल हो जाएगा। अब यहाँ पर ये प्लस माइनस से चला जाएगा, दो एक्स हो जाएगा और ये बयालीस आठ कितना हो जाएगा, पचास, एक्स पच्चीस आ गया, इसमें तो किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। जब एक्स पच्चीस आ गया, एक्स पच्चीस आ गया, अब आइए मान लीजिए यहाँ पर एक्स और वाई दो संख्या है, पहली और दूसरी, एक्स आ गया एगो पच्चीस आ गया, अंतर हम लिए हैं ऑप्शन में कितना, पहली और दूसरी संख्या का अंतर यहाँ पर आठ लिए हैं, देख रहे हैं किससे आ रहा है कि नहीं आंसर। तो जब आठ अंतर हो रहा है, इसका मतलब पच्चीस में आठ का अंतर कीजिएगा, आठ का अंतर घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, पच्चीस में से आठ जाएगा कितना होगा, सत्रह। अगर दूसरी संख्या आठ का अंतर ले रहे हैं तो कितना आ रही है, सत्रह आ रही है। अब देखेंगे कि क्या यहाँ पर दूसरी संख्या जब सत्रह ले रहे हैं तो जोग तो बयालीस इनका होना चाहिए, लेकिन गुणनफल भी तो चार सौ पच्चीस होना चाहिए, होगा तो सही होगा, नहीं होगा तो आगे बढ़ेंगे, दूसरे ऑप्शन को उठाएंगे। तो देख लेते हैं क्या इनका गुणनफल आ जा रहा है चार सौ पच्चीस, तो गुणनफल कर दीजिए, पच्चीस में आप सत्रह से गुणा, सत्रह पच्चीस पचासी आठ, सत्रह दूनी चौंतीस, आठ कितना होगा बयालीस, तो गुणनफल आपका पाँच सौ पच्चीस तो यहाँ पर आ रहा है। अब देख लेते हैं क्या इनका जोग बयालीस है, तो पच्चीस और सत्रह को आपको जोड़ना पड़ेगा, सात पाँच बारह दो हो गया और दो एक तीन और इधर हासिल था वो हो गया कितना चार, तो बयालीस। जोग भी क्या आ रहा है, बयालीस आ रहा है। तो इसका मतलब अंतर जब आठ ले रहे हैं तो जो भी क्वेश्चन में दिया है शर्त उस सबको फॉलो कर रहा है, जोग भी हो जा रहा है कितना, जोग भी बयालीस हो जा रहा है और गुणनफल भी कितना हो जा रहा है, चार सौ पच्चीस हो जा रहा है। तो यहाँ से ये साबित हो गया कि ये ऑप्शन ए क्या है तो सही है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। करना है क्या, आपको ऑप्शन उठा लेना है इस टाइप के क्वेश्चन में। जोग दिया है, गुणनफल भी दिया है, जोग जब दे दिया अंतर मालूम नहीं है तो ऑप्शन ए उठाते हैं। अगर आठ का अंतर होगा तो एक्स माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा आठ। अब ये कट गया, दो एक्स ये पचास हो गया, एक्स इक्वल टू पच्चीस आ गया। पच्चीस जब आ गया तो आठ का अंतर अगर हम लिए हैं तो पच्चीस में आठ का अंतर कीजिएगा तो कितना होगा, अंतर का मतलब घटाओ, तो घटाएंगे तो सत्रह आ गया। अब आइए अब इसको देख लेते हैं, जोड़कर बयालीस हो रहा है ना, तो बयालीस तो हो गया। अब देख लेते हैं गुणनफल, तो गुणा किए तो चार सौ पच्चीस आ गया। इसका मतलब कि आपका जो अंतर है आठ क्या है, राइट है, सही है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन को बस यहाँ से यहीं पर आपका हल हो गया। तो स्क्रीनशॉट लीजिए, इस टाइप के एक और क्वेश्चन रखते हैं, उसके बाद टाइप। तो दोस्तों बढ़ते हैं, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, इस वीडियो का दूसरा क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया है दो संख्याओं में बारह का अंतर है, फिर बोल रहा है तथा उसका योग दिया है अठारह, तो उनका गुणनफल क्या होगा। सिंपल सी बात है, योग दिया है, अंतर दिया है, और पूछ रहे हैं उनका गुणनफल क्या होगा। तो आपको क्या करना होगा, आइए देखिए। दो संख्याओं का योग दिया है अठारह, अंतर दिया है बारह। दो संख्याओं का अंतर पहले दिया है तो पहले अंतर लिख लेते हैं बारह, तथा उनका योग दिया है अठारह, तो एक्स प्लस अठारह, संख्या मालूम नहीं है इसलिए एक्स वाई यहाँ पर लिख रहे हैं। अंतर हो गया दो संख्याओं का अंतर बारह, अंतर यानी घटाओ एक्स माइनस वाई, अंतर आ गया बारह। योग दिया है तथा उनका योग अठारह, तो एक्स प्लस वाई अठारह। कुछ नहीं करना है, इसको एक आप मान सकते हैं, इसको दो नहीं भी मानिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए, अब थोड़ा सा यहाँ से ये प्लस माइनस हटा लीजिए, ये दो एक्स हो जाएगा, इसको जोड़िएगा तो, और ये हो जाएगा कितना, बारह अठारह कितना हो जाएगा तीस, यहाँ से जाएगा एक्स दो से तीस, तो एक्स is equal to कितना आ गया पंद्रह। अब आइए, दो संख्या है एक्स और वाई आप लिए हैं, अगर एक संख्या एक से पंद्रह आ गया तो बोल रहा है कि दो संख्याओं का अंतर कितना का है बारह का। यहाँ पर कौन संख्या रख दिया जाए कि अंतर घटाने पर पंद्रह कितना आ जाए बारह आ जाए, या जोग दिया अठारह तो पंद्रह एक आ गया तो कितना यहाँ पर रखिएगा कि जोड़ने पर अठारह हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है अंतर कीजिएगा तो तीन अगर अंतर कीजिएगा तो ये बारह हो जाएगा, या जोड़िएगा पहले तो अंतर आप किए तो अंतर कितना आ गया बारह, तो अंतर दिया है बारह। अब आइए अगर जोड़ना चाहते हैं तो जोड़ कीजिएगा तीन, कितना जोड़िएगा कि अठारह जोगफल हो जाए, तो तीन हो रहा है, क्योंकि बोला है जोगफल दिया है अठारह, पंद्रह एक है, कितना जोड़िएगा कि अठारह हो जाए तो तीन न जोड़ना पड़ेगा। और घटाने को बोला जाएगा कि पंद्रह एक आ गया कितना घटाया जाए कि यहाँ पर अंतर दिया है बारह, तो तीन घटा लेंगे। तो अब यहाँ से आपका जो तीन है दूसरी संख्या हो जाएगी, पहली और दूसरी, यानी एक्स आ गई कितना, पहली संख्या पंद्रह। अब पंद्रह को रख दीजिएगा एक या दो में तो आपका आ जाएगा दूसरी संख्या। यहाँ से भी निकाल कर दिखा दिए तो अब आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एक्स आ गया कितना आपका पंद्रह और वाई आ गया यहाँ पर कितना वाई है तीन। अब इनके गुणनफल पूछ रहा है तो पंद्रह तिया कितना हो जाएगा तो पैंतालीस हो जाएगा। तो आप देखिए ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन है, वो आपका आंसर सही हो जाएगा, बयालीस अड़तीस पैंतालीस चौवालीस, तो सी में पैंतालीस है तो यही आपका आंसर हो जाएगा सी।
तो सी सही हो जाएगा। अब आइए बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट इसका लीजिए आगे कि दे देगा जो अस्सी में कितने संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, साठ में कितने संख्याओं से भाग दिया जा सकता है या सत्तर में, तो देखते हैं। चलिए देखते हैं, अब टाइप चेंज है यहाँ पर, और इस टाइप के क्वेश्चन देखने में आसान है लेकिन फंसा देता है एग्जाम में। इस, इसमें क्या करना है आपको, क्या लॉजिक चलेगा उसको देखते हैं, लगाते हैं, टाइप चेंज है। अब आइए देखते हैं, यहाँ पर दिया है अस्सी में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। इस टाइप के क्वेश्चन नंबर सिस्टम में आप लोग को शायद मिला होगा कहीं, अगर नहीं भी जानते होंगे तो आज हम क्लियर करा देंगे। आइए देखते हैं, दिया है यहाँ पर अस्सी में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिए जा सकता है। आपको करना है क्या, अस्सी दिया है, अस्सी को पहले यहाँ पर लिख लीजिए और इसको क्या करना है, पहले इसको तोड़ लीजिए। तो दो से इसको तोड़िए तो कितना हो जाएगा चालीस, फिर दो से, दो से नहीं जाता तो तीन से लेते, तीन से नहीं जाता चार से लेते, अभी दो से जा रहा है बीस, फिर दो से जाएगा दस, फिर दो से जाएगा पाँच, अब पाँच से चला गया, अब नहीं जाएगा। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर ये इसको पहले जो भी खंड हुआ है उसको लिख लीजिए, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, चार गो हो गया दो और एक पाँच है, इसको लिख लिए। अब क्या करना है, अब थोड़ा सा देखिएगा, जो भी इसका यहाँ पर खंड किए गुणनखंड आया उसको पहले यहाँ पर लिख लेंगे, इसको लिख लिए। अब क्या करेंगे, अब आप यहाँ पर इसको जो दो, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो दिया है, इसको आप दो के पावर चार भी तो लिख सकते हैं। अच्छा, फिर अब पाँच हैं तो पाँच लिख लिए, इसके पावर में पाँच के कुछ नहीं है तो एक आप लिख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, बस यही आपका यहीं पर आंसर आएगा। यहाँ पर कितना दिया है, दो के पावर चार, पावर में जो भी संख्या यहाँ पर दिया है आधार, उसकी जो भी पावर है तो पावर में एक प्लस कर लीजिए, तो यहाँ पर चार हैं तो पावर में एक प्लस कीजिएगा तो कितना हो जाएगा पाँच, और यहाँ पर पाँच के पावर एक है, पावर में एक प्लस कीजिए तो कितना हो जाएगा दो। अब इस पाँच से इस दो को गुणा कर दीजिए, पाँच दूनी दस आपका आंसर आ गया। ये लॉजिक अगर नहीं लगाइएगा तो गिनते रह जाइएगा और बनाते रह जाइएगा, टाइम आपका आउट हो जाएगा, नहीं बनेगा। आपको करना है क्या, सबसे पहले जो संख्या दे रखा है अस्सी में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, अस्सी को यहाँ पर लिखिए, इसको गुणनखंड कीजिए, तोड़िए, और दो से फिर तीन से चार से पाँच से, अगर दो से चलेगा तो दो से दीजिए, उसके बाद अगली संख्या से दीजिए, तो दो से तोड़ते तोड़ते आए पाँच से फिर दीजिए, शेष आ गया एक। अब इसको लिख लेते हैं गुणा के रूप में, दो चार गो हैं तो दो के पावर चार लिख सकते हैं, पाँच एक गो है पाँच के पावर एक लिख सकते हैं। पावर में आपको क्या करना है, पावर में, पावर में एक प्लस करना है, क्या करना है, प्लस एक करना है।
करना है, तब गुणा करना है, बस हो गया आपका आंसर। तो सबसे पहले यहाँ पर सबको गुणा के रूप में लिख करके दो कई गो है, चार गो, दो के पावर चार लिख लिए, पाँच एगो है, पाँच के पावर एक, पावर में प्लस एक करेंगे, चार है तो एक और बढ़ा देंगे, पाँच हो गया। यहाँ पर पावर एक है, एक और प्लस कर दिए, दो हो गया। अब इसको गुणा कर लीजिए तो पाँच में दो से गुणा कीजिएगा तो पाँच दूनी कितना होगा, दस, यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में देखिए दस कहाँ है, सी में है, बस आपका आंसर हो गया सी। अब यहाँ पर अगर आपको दे देगा तीस, तीस में कुल कितने संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, तो तीस को आप तोड़िए, अब इसमें दो से नहीं लगेगा, तीन से, तीन पचे पंद्रह, पाँच से तो पाँच एक आ गया। अब नहीं जब टूटेगा तो क्या करेंगे, इसको लिखेंगे दो गुणे तीन गुणे पाँच लिख लेंगे, सब एक एक हैं, पावर में एक है सबका। अब क्या करेंगे, पावर में प्लस एक करेंगे तो पावर एक है, दो के पावर एक तो दो कर लेंगे प्लस एक करके। यहाँ पर तीन के पावर एक है तो एक में एक जोड़िएगा तो दो हो जाएगा। यहाँ पर भी पावर एक है, एक प्लस कीजिएगा तो दो हो जाएगा। अब गुणा कीजिए, दो दूनी का चार, चार दूनी का आठ, तो तीस में कुल आठ संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। आपका आंसर हो गया। इस टाइप के और क्वेश्चन कुछ हैं, एग्जाम्पल के तौर पर हम यहाँ पर रखेंगे, वीडियो को रोक कर आप बना बताइएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा, स्क्रीनशॉट लीजिए। अब आगे बढ़ेंगे। अब देखिए, देखिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग को दिए हैं इस टाइप का। 120 में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, बस उसी नियम पर आप क्या कीजिए, बनाइए इसको वीडियो को रोक करके, आपका जो आंसर आएगा वो कमेंट बॉक्स में बताइए, और नहीं तो आइए हम देखते हैं, बनाते हैं इसको। 120, 120 दिया है, 120 में पूछ रहा है कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। पहले दो से तोड़िए, फिर दो से तोड़िए जीरो, फिर दो से तोड़िए पंद्रह, अब दो से नहीं जाएगा तो तीन से, अब पाँच से चला गया, हो गया। अब आपको क्या करना है, दो गुणे दो गुणे दो कर देना है, गुणे तीन गुणे पाँच। अब देखिए यहाँ पर दो की संख्या यहाँ पर तीन गो है, तो दो के पावर तीन इसको लिख सकते हैं, और तीन एगो है तो तीन के पावर एक, पाँच के पावर एक, पाँच में पाँच एगो है तो पाँच के पावर एक। अब यहाँ से आंसर आपको आएगा, क्या करना है, पावर प्लस एक करना है, पावर प्लस एक करना है, प्लस एक करना है।
दोस्तों, हम ये चाहते हैं कि जो भी हम वीडियो बनाते हैं वो सही से आप समझ जाइए, इसीलिए यहाँ पर सब लिखते हैं या बगल में नोट बताते हैं, जो भी कुछ करते हैं आप लोग को समझने के लिए करते हैं। यहाँ से आपको पावर में एक प्लस करना है, जो दिया है इसको पहले आप लिख लीजिए। इसको तो इस रूप में भी दो के पावर तीन के रूप में भी तो लिखा जा सकता है, और तीन एगो है तो तीन के पावर एक, पाँच एगो है पाँच के पावर एक। अब प्लस पावर में क्या करना है, एक करना है तो दो के पावर तीन है तो चार कर लेंगे, तीन के पावर एक है तो दो कर लेंगे, पाँच के पावर एक है तो दो कर लेंगे। अब गुणा कर लीजिए, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, यानी सोलह संख्याओं से एक सौ बीस में भाग दिया जा सकता है। कॉपी और पेन उठाइए और अलग-अलग संख्याओं से भाग दे करके गिनिए जो सोलह आ रहा है कि नहीं, और कमेंट बॉक्स में बताइए। अब आइए टाइप चेंज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा आज अभी लाइन की प्रॉब्लम है, इसलिए थोड़ा सा लाइन अभी चला गया है, तो हम बता दे रहे हैं इन दोनों संख्याओं का नियम क्या है। यहाँ पर दिया है पच्चीस के पावर बारह में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, तो आपको पच्चीस पकड़ना है और पच्चीस को तोड़िए तो ये पाँच से जाएगा, दो से तो जाएगा नहीं, तो पाँच पचे पच्चीस, फिर पाँच से तो एक बार में। अब कितना खंड हुआ, दो, तो पाँच गुणे पाँच लिखेंगे। अब क्या करेंगे, ये एक खंड हुआ और ये दूसरा खंड, इसको जोड़ लेंगे तो एक एक दो, दो खंड हुआ है। अब दो में क्या करना है, पावर जो है उसको लिख देना है, तो ये कितना हो जाएगा, बारह दूनी ये चौबीस। इस टाइप के प्रश्न का आंसर क्या होगा, जो खंड आएगा उसको लिख लेंगे, और खंड कितना में टूटा है, दो गो में, पाँच पाँच, तो एक एक कर लेंगे प्लस और दो या इसको पावर में गुणा कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा चौबीस। तो इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे हल करेंगे। यहाँ पर सत्तर दिया है तो सत्तर को पहले क्या करेंगे, तोड़ेंगे, तो दो से जाएगा तो पैंतीस, और पैंतीस में अब तीन से नहीं जाएगा, पाँच से जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, तो कितना खंड हुआ, दो हुआ, पाँच हुआ और सात। कई गो खंड हुआ, एक दो तीन, तीन खंड में हुआ तो तीन लिख लेंगे। और पावर में क्या है, तो पच्चीस है, पच्चीस से गुणा कर देंगे, पच्चीस तीन पचहत्तर, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के प्रश्न को खंड में तोड़ करके जोड़ लेंगे और पावर से गुणा कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये पार्ट सेवन का वीडियो है। अब आगे मिलेंगे पार्ट एट के वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद।